Hello everyone, CUET UG students, CUET UG का एनटीए ने रिस्पांस की आंसर शीट दोनों डाल दी है, राइट। आंसर की उन्होंने पहले डाली और बाद में उन्होंने रिस्पांस की कल शाम तक उन्होंने रिस्पांस शीट उन्होंने डाल दी है। अब रिस्पांस शीट को कैसे देखना है, तो अब आपका एप्लीकेशन आईडी और आपका पासवर्ड आप डालिएगा, तो आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आपको आपका रिस्पांस जो भी आपने आपने एक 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 बार में शिफ्ट में दिया हो तो एक बार का या दो बार का शिफ्ट वाइज उन्होंने पेपर्स जो हैं वो आपके डाल दिए, आपने क्या टिक लगाया वो उन्होंने दे दिए हैं। अब आपको क्या करना है, जो भी आपने टिक लगाया है वो आपको आंसर की से मैच करके चेक करना है कि आपको कितने मार्क्स आए, राइट। तो ये हो गया। पर सवाल अब ये उठता है कि सब करने के बाद आगे क्या, तो पहली चीज तो आपको ये चेक करनी है कि कोई क्वेश्चन आपने जो लगाया और आपको कॉन्फिडेंस है कि आप सही कर रहे हो, तो आप उसको चेक करिए कि ये क्या गलत है, या अपने टीचर से या मुझसे आप पूछ सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन में हमें डाउट है, आप बताइए कि हम क्लेम करें या ना करें, राइट। तो हमें कल तक में क्लेम करना है पर क्वेश्चन पे कि कहाँ गलती है, अगर गलत है तो हम क्लेम करेंगे, राइट। क्लेम करने का जो भी चार्ज है यहां पर उन्होंने बता रखा है, मैं थोड़ा सा यहां पर वेबसाइट पे आऊंगा, आप यहां पर अब हम जब बात करें तो देखिए उन्होंने प्रोविजनल की और आंसर की को चैलेंज के लिए बात करी और यहां पर एक नोटिस उन्होंने जो दिया है कि भाई ये सब उन्होंने डाल दिया है। चैलेंज के लिए एक जुलाई अप टू मतलब एक जुलाई से लास्ट साढ़े ग्यारह बजे तक रात तक आप चैलेंज कर सकते हैं, एक तारीख तक रात को ग्यारह बजे तक आप कर सकते हैं, राइट। ये हो गया। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि भाई चैलेंज करने पे चैलेंज करने पे प्रोसेस क्या होगा। तो बड़ा सिंपल सा है, आपको नीचे ही वहीं पर चैलेंज का चैलेंज के लिए आपको मिलेगा, चैलेंज के लिए ऑप्शन मिलेगा। आप जैसे आप आईडी पे खोलोगे और वहां पर जाकर आप चैलेंज कर सकते हो, राइट। तो चैलेंज के लिए यहां पर देखिए पूरा प्रोसेस यहां पर दे रखा है। मैं यहां पर वीडियो में उस चीज को बताकर पूरा टाइम यहां पर आपका किल नहीं करना चाहता, मुझे एक इंपॉर्टेंट बात आपको बतानी है, ठीक है। अब चैलेंज के लिए उन्होंने दो सौ रुपए रखे हैं पर क्वेश्चन के लिए। आपके दस क्वेश्चन होते हैं तो आपको दस हजार रुपए जमा कर, दो हजार रुपए जमा करने हैं। तो ये एक अमाउंट है जो कि गलत होने पर आपको जमा दे करना है, पर गलती उनकी है, पैसा आपसे लिया जा रहा है। ऐसा होना चाहिए कि हाँ आप टू हंड्रेड रुपीज जमा करिए, अगर वो गलत खिलाते हैं तो टू हंड्रेड का फाइव हंड्रेड वो आपको रिफंड करे, because of कि आपको मेंटल स्ट्रेस भी हुआ एग्जाम में और उल्टा कहीं ना कहीं आपके पेपर बिगड़ने के चांसेस भी बढ़े। तो ये उन्हें करना चाहिए, ये एक सही तरीका है खुद की गलती को एक्सेप्ट करने का, पर एनटीए नहीं करता। चलो अभी हम बात कर रहे हैं, इस बारे में हम बात कमी कर पाएंगे, राइट। ये गलत बात है एनटीए की कि हर क्वेश्चन पे चार्ज भी लेता है, लाखों करोड़ों रुपए कमा भी लेगा इसमें वो, राइट। और कमा के जाएगा कहां पर, हम लोगों का पैसा ये ले जाएगा कहां, मेहनत का पैसा है। चलिए मैं आता हूं वापस से एक इंपॉर्टेंट बात पे जो हमें यहां पर ध्यान देनी है, ठीक। तो प्रोविजनल आंसर की भी आप यहां पर देखिए, आंसर की जो भी आपका शिफ्ट हो, राइट, ध्यान रखिएगा उसके हिसाब से आपको लेना है। शिफ्ट जैसे डे वाइज दे दिया है, इक्कीस पांच दो हजार तेईस का शिफ्ट वन है, उसके हिसाब से उन्होंने सब्जेक्ट वाइज उन्होंने आंसर की दिया है। आपको करना क्या है, देखिए सीक्वेंस में ऊपर नीचे भी हो सकता है क्वेश्चंस आपके पास, तो आपको इस सीक्वेंस के हिसाब से चेक करना है, मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। आपके रिस्पॉन्स शीट जो भी है आप पीडीएफ डाउनलोड कर ले, और डाउनलोड करने के बाद या प्रिंट करने के बाद आप उसके आंसर्स को यहाँ पर इसके हिसाब से देखिए, राइट। अब यहाँ पर उन्होंने ये इस तरह से उन्होंने क्वेश्चंस यहाँ पर दे दिए हैं, ठीक है, शिफ्ट वन, शिफ्ट टू और ये सारे चीज दी है रिस्पॉन्स की और आंसर की उन्होंने यहाँ पर दी हुई है, ठीक। तो अब यहाँ पर जो उन्होंने क्वेश्चंस और आंसर्स की दी हैं इनको आपको चेक करना है, थोड़ा सा आपको इसमें देखना होगा। पर अब सवाल है आगे क्या, राइट। थोड़ा सा क्लियरिटी में शायद आपको प्रॉब्लम आ रही होगी। मैं आता हूं वापस से पीडीएफ पे। हमारा क्वेश्चन क्या है कि अब आगे क्या, ये वीडियो बनाई उसलिए कि अब आगे क्या। देखिए अब होगा क्या, मान लो कि मुझे 500 में से 400 आए, 500 ही आ गए, टोटल टोटल 550 आ गए, राइट। तो मुझे आगे करना क्या चाहिए, मैं क्या करूं, मेरे मार्क्स तो फुल आ रहे हैं सर, बढ़िया बढ़िया मार्क्स हैं, किसी के कम भी, किसी के 250 भी, 200 भी है। अब यहां पर जो फाइनली मैं जो क्वेश्चन रेज करने वाला हूं ना, वो ये है कि मुझे यहां पर करना क्या चाहिए। तो सुनिए मेरी बात, मैं यहां पर आपको किसमें समझा दूं, ठीक है, थोड़ा सा मुझे खाली पेज चाहिएगा। हम्म <clears throat> मुझे 350 आए आउट ऑफ 500, मुझे 800 में से 600 आए। अब मैं इसका करूं क्या? देखो अभी तो आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर की इसलिए दी गई है, रिस्पॉन्स की इसलिए दी गई है कि अगर कोई क्वेश्चन गलत हो तो आप चैलेंज करें, और चैलेंज करने के बाद आप उस चैलेंज वाली वैल्यू, चैलेंज वाला जो भी है उसके लिए वेट करें, आपके मार्क्स जो हैं वो बढ़ सकते हैं, राइट। तो मान लो आपको 600 आ रहे हैं आउट ऑफ 800, तो अगर आपने चार चैलेंज में चैलेंज किया चार क्वेश्चन में और चारों क्वेश्चन गलत है, हालांकि चैलेंज तभी करोगे जब गलत होगा, आप वेरीफाई करके चैलेंज करिए, फटाफट कर लीजिए आज में, राइट। चैलेंज कर लिया आपने, अब चैलेंज करने के बाद क्या होगा, आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। मान लो 600 आ रहे हैं अभी फाइनली अभी इस समय के लिए, तो बाद में हो सकता है 2 4 5 क्वेश्चन सही होने पर आपके हो सकते हैं मार्क्स करीब करीब 5 के हिसाब से आप सोचिए तो आपके 5 में 25 नंबर बढ़ सकते हैं। 25 नंबर मतलब आपकी रैंकिंग बढ़ सकती है। अब इसके बाद क्या, इसके बाद रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आएगा नॉर्मलाइजेशन के बेस पे। क्या समझे, नॉर्मलाइजेशन के बेस पर रिजल्ट आएगा। मतलब मेरे 600 भी आए हैं और किसी को 500 भी आए हैं और उसका पेपर थोड़ा सा टफ था और मेरा इजी था, वो नॉर्मल स्कोर होगा, नॉर्मलाइज होगा, हो सकता है कि मेरे 600 के 550 हो जाएं या 500 भी हो जाए, राइट। तो वो सेकेंड स्टेप है, समझिएगा, राइट। तो नॉर्मलाइज होकर परसेंटाइल बनेगा, मतलब अभी के मार्क्स से मैं किसी को नहीं बता सकता या कोई किसी को नहीं बता सकता कि उसका कितना परसेंटाइल बनेगा और उसका उस कॉलेज में होगा या इस कॉलेज में होगा या फलाना कॉलेज में होगा या फलाना कोर्स में होगा कि नहीं होगा। तो मैं क्या, बहुत सारे टीचर्स अभी नहीं बता पाएंगे। हाँ भाई 800 में से 799 या 750 ला रहे हो, 700 ला रहे हो, तो हाँ कहीं ना कहीं हम भी कह सकते हैं हाँ थोड़ा सा अच्छा स्कोर, अच्छा स्कोर आ ही सकता है 90 अबव परसेंटेज। पर फिर भी, फिर भी नॉर्मलाइजेशन के बाद ही क्लियर होगा कि आपके क्या परसेंटाइल बने और उस परसेंटाइल के हिसाब से ही क्लियर हो पाएगा कि आपका क्या रिजल्ट, आपका क्या चांसेस है सिलेक्शन का। सेकेंड थिंग कि यहाँ पर हर कॉलेज अपने अपने तरफ से काउंसलिंग करवा रहा है, तो उस कॉलेज पे भी डिपेंड करता है कि कितने बच्चों ने उस कॉलेज का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा है कोर्सेज का, राइट। डीयू जैसे कॉलेजेस, बीयू, बीएचयू जैसे कॉलेजेस के लिए बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म भरे हैं और भर भी रहे हैं, तो वहां पर कट ऑफ हाई जा सकता है, राइट। तो यहां पर फाइनली मैं क्या कहना चाह रहा हूं, तो अभी आपको वेट करना है किस चीज का, अभी वेट करना है आपको रिजल्ट का फाइनल, और फाइनल रिजल्ट के बाद नॉर्मलाइजेशन के रिजल्ट के बाद जो परसेंटेज में रिजल्ट आएगा परसेंटाइल में, राइट। तो फाइनली मैं क्या बोल रहा हूं, नॉर्मलाइजेशन का आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, जो भी परसेंटाइल आएगा उसके हिसाब से ही डिसाइड होगा। अभी सिर्फ आप गलत क्वेश्चन के आंसर को चैलेंज कर सकते हो, गलत क्वेश्चन, क्वेश्चन में आंसर गलत दिया है या क्वेश्चन की गलती है तो आप उसको चैलेंज करिए, आपको उसके मार्क्स बढ़ेंगे, ये एनटीए श्योर कर रहा है, राइट। अभी और बात है कि भाई एनटीए के अब रिजल्ट आने में भी और आठ दस दिन लगने वाले हैं, ऐसा समझ में आ रहा है जिस तरह से वो प्रोसेस चल रही है, पर हम मान लें चार पांच दिन और भी या एक हफ्ता भी मान लें तो रिजल्ट फिर भी लेट है, राइट। तो हमें फाइनली क्या करना है, समझ गए, कंक्लूजन में देना चाहूंगा यहां पर कि परसेंटाइल का वेट करिए, जो आपका परसेंटाइल होगा उसके हिसाब से आपको आपका कोर्स मिलेगा। कुछ कॉलेजेस में जहां जहां आपको कोर्स चाहिए वहां आपने फॉर्म भर दिए, बहुत बढ़िया है, आप वेट करिए परसेंटाइल का, तभी आपका वहां पर भी कंफर्म हो पाएगा। वो परसेंटाइल को देखकर एडमिशन देंगे, ना कि आपके मार्क्स को देखकर, राइट। तो अभी कंफ्यूज ना होइए, सिर्फ और सिर्फ अभी आपका ध्यान जो भी है आपका कॉलेज एडमिशन पे वो रखिए, ठीक है। और हम अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक दो दिन में बनाऊंगा जिसमें डीएवीवी इंदौर के बारे में मैं प्रोसेस डालूंगा। अभी नहीं आया है उसका कोई भी काउंसलिंग का कोई भी शेड्यूल नहीं आया है, पर उसका शेड्यूल रिजल्ट आते से ही आएगा, राइट। रिजल्ट आते से शेड्यूल आएगा, तो उसने अभी कोई भी शेड्यूल नहीं निकाला है, तो वेट करिए टिल then. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के साथ। कंफ्यूजन को दूर करिए, अभी मत परेशान होइए कि मुझे क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, राइट। ज्यादा खुशी भी नहीं और ज्यादा गम भी नहीं पालना है। मिलते हैं, जिनको कम है वो खुश रहिए कि हो सकता है परसेंटाइल में अच्छे हो जाए। तो मिलते हैं all the best next video में नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के साथ।